राम राम जी सारा ने स्वागत है आपका अपने channel stitching with Desi beauty. आज की वीडियो में मैं एक poncha design share करने वाली हूँ। तो उसी डिज़ाइन के लिए हमने ये 2.5-2.5 इंच पर निशान लगा लिए हैं। हम पूरे पैंचे में ये 2.5-2.5 इंच पर निशान लगा देंगे और जो ये ऊपर से हम आधा इंच या अपनी मर्जी के अनुसार कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। हम ये डिज़ाइन के लिए छोड़ते हैं। जो हम ऊपर नीचे वाला लहरिया बनाते हैं वो मैंने पहले ही बना के रेडी कर लिया है। मैंने ये इलेक्ट्रिक मशीन से जिग जैग वाला डिज़ाइन बनाया है। आप चाहें तो यहाँ पे लहरिया डिज़ाइन भी बना सकते हैं वो, लेकिन ये भी बहुत अच्छा लग रहा है और वो भी अच्छा लगेगा। अब हम अपना डिज़ाइन शुरू करते हैं। तो देखिए, पहले हम ये नीचे से अपना डिज़ाइन कंप्लीट करेंगे, धीरे धीरे बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमने अपना ये डिज़ाइन बनाना शुरू कर दिया है। इसी तरीके से हम बिल्कुल फिनिशिंग के साथ नीचे वाला ये डिज़ाइन पूरे पैंचे में कंप्लीट कर लेंगे और सेम ऐसा ही हम ऊपर बनाएंगे। देखिए डिज़ाइन बहुत ही अच्छी तरीके से बन रहा है। और ये देखिए, इसी तरीके से फिनिशिंग के साथ आराम से हमने अपना poncha नीचे वाला डिज़ाइन लगभग कंप्लीट कर दिया है। तो ये नीचे वाला डिज़ाइन हमने कंप्लीट कर दिया है। अब सेम तरीके से हम ये 2.5-2.5 इंच वाले निशान ऊपर भी लगा लेंगे। जो हमने नीचे लगाए हैं बिल्कुल उसी की सीध में लगाएंगे। ये देखिए, हमने अपने निशान ऊपर भी लगा लिए हैं और सेम ये ही डिज़ाइन अब ऊपर भी बनाएंगे। ये देखिए, नीचे वाले डिज़ाइन को क्रॉस करते हुए हम अब ये ऊपर वाला डिज़ाइन बनाएंगे।
ये देखिए ऊपर वाला डिज़ाइन भी बहुत अच्छा बन रहा है। ऊपर से नीचे की तरफ जो नीचे हमने डिज़ाइन बनाया है उसको हम क्रॉस करते हुए ये ऊपर वाला डिज़ाइन भी कंप्लीट कर लेंगे। ये हमें बिल्कुल ही आराम से फिनिशिंग के साथ करना है। ये देखिए हमने ऊपर वाला भी कंप्लीट कर लिया है। हम इसमें यहाँ से लहरिया डिज़ाइन बनाएंगे। उससे पहले मैं जो हमने ऊपर नीचे वाली सिलाई लगाई है इसको डबल कर लूँगी। इसको देखिए मैंने डबल कर लिया है। एक पैर का कप छोड़ते हुए मैंने इसको डबल किया है। नीचे से हमने कर लिया, अब हम ऊपर से करेंगे। ये देखिए बिल्कुल एक पैर का दबाव देते हुए हम डबल सिलाई भी कंप्लीट करेंगे। ये हमने लगभग अपनी दोनों सिलाई कंप्लीट कर ली है, ऊपर वाली भी डबल सिलाई और नीचे वाली भी। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ ये लगा है। अब हम यहाँ पे नीचे और ऊपर लहरिया बनाएंगे। अगर आपको इस तरीके से अच्छा लगता है तो हम इसे ऐसे भी रख सकते हैं। अब मैंने मशीन को जिग जैग पर लगाया है। ये देखिए यहाँ हम ये जिग जैग स्टाइल बनाएंगे। आप चाहे तो यहाँ पे लहरिया भी बना सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगता है, पर मैं यहाँ पे जिग जैग बनाऊंगी। और अब हम ये स्ट्रेट सिलाई लगाएंगे। अब दोबारा फिर से हम ये जिग जैग लगाएंगे और इसी तरीके से हम अपना नीचे से डिज़ाइन कंप्लीट कर लेंगे। एक बार जिग जैग और एक बार हमें ये सीधी सिलाई लगानी है। आप चाहें तो जिग जैग की जगह यहाँ पे सिंपल से ये लहरिया डिज़ाइन भी बना सकते हैं। नीचे वाला हमने कंप्लीट कर लिया है। अब सेम यही हम ऊपर भी कर चुके हैं। ये देखिए दोनों हमारे कितने अच्छे लग रहे हैं। अब ये जो दूसरा पैचा है सेम यही डिज़ाइन हम यहाँ भी बनाएंगे। ये 2.5-2.5 इंच वाले निशान मैंने पहले ही लगा लिए थे। अब इसको भी मैं सेम पहले की तरह रेडी करूँगी।
ये नीचे वाली सिलाई हमने स्टार्ट कर दी है। सेम उसी तरीके से हम अपना ये दूसरा पैंचा भी कंप्लीट करेंगे। ये देखिए हमने इसकी ये डबल सिलाई भी लगा ली है और अब हम इसमें सेम वही जिग जैग डिज़ाइन बनाएंगे। ये देखिए यहाँ नीचे जिग जैग और फिर सीधी सिलाई, फिर जिग जैग, फिर सीधी सिलाई। इसी तरीके से हम अपने पूरे पैंचे को कंप्लीट करेंगे। ये देखिए दोनों पैंचे हमने कंप्लीट कर दिए हैं और ये कितने अच्छे फिनिशिंग के साथ आए हैं। आपको हमारा ये डिज़ाइन कैसा लगा? अगर डिज़ाइन पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको हमारी वीडियोस पसंद आई कि नहीं आई। ये देखिए डिज़ाइन हमारा बहुत ही अच्छा फिनिशिंग के साथ बना है।